कहानी राजा पृथु की। ध्रुव के वनगमन के पश्चात उनके पुत्र उत्कल को राज सिंहासन पर बिठाया गया, लेकिन वे ज्ञानी एवं विरक्त पुरुष थे। अतः प्रजा ने उन्हें मूढ़ एवं पागल समझकर राजगद्दी से हटा दिया और उनके छोटे भाई ब्रह्मीपुत्र वत्सर को राजगद्दी पर बिठाया। उन्होंने तथा उनके पुत्रों ने लंबी अवधि तक शासन किया। उनके ही वंश में एक राजा हुए अंग। उनके यहाँ वेन नाम का पुत्र हुआ। वेन की निर्दयता से दुखी होकर राजा अंग वन को चले गए। वेन ने राजगद्दी संभाल ली। अत्यंत दुष्ट प्रकृति का होने के कारण अंत में ऋषियों ने उसे शाप देकर मार डाला। अराजकता के निवारण हेतु निसंतान मरे वेन की भुजाओं का मंथन किया गया, जिससे स्त्री पुरुष का एक जोड़ा प्रकट हुआ। पुरुष का नाम prithu रखा गया तथा स्त्री का नाम अर्ची। वे दोनों पति पत्नी हुए। prithu को भगवान विष्णु तथा अर्ची को माता लक्ष्मी का अंशावतार माना गया है। ब्राह्मणों ने राजा prithu का राज्याभिषेक करके सम्राट बना दिया। उस समय पृथ्वी अन्नहीन थी, प्रजा भूखी मर रही थी। प्रजा का करुण क्रंदन सुनकर राजा prithu अति दुखी हुए। अब उन्हें मालूम हुआ कि पृथ्वी माता ने अन्न, औषधि आदि को अपने उदर में छिपा लिया है, तो वो धनुष बाण लेकर पृथ्वी को मारने दौड़ पड़े। पृथ्वी ने जब देखा कि अब उसकी रक्षा कोई नहीं कर सकता, तो वह राजा prithu की शरण में आई। जीवनदान की याचना करती हुई वह बोली, मुझे मारकर अपनी प्रजा को सिर्फ जल पर ही कैसे जीवित रख पाओगे? prithu ने कहा, स्त्री पर हाथ उठाना अवश्य ही अनुचित है, लेकिन जो पालन करता अन्य प्राणियों के साथ निर्दयता का व्यवहार करता है, उसे दंड अवश्य देना चाहिए। पृथ्वी ने राजा को नमस्कार करके कहा, मेरा दोहन करके आप सब कुछ प्राप्त करें। आपको मेरे योग्य बछड़ा और दोहन पात्र का प्रबंध करना पड़ेगा। मेरी संपूर्ण संपदा को दुराचारी चोर लूट रहे थे, अतः मैंने वह सामग्री अपने गर्भ में सुरक्षित रखी है। मुझे आप समतल बना दीजिए। राजा prithu संतुष्ट हुए। उन्होंने मनु को बछड़ा बनाया एवं स्वयं अपने हाथों से पृथ्वी का दोहन करके अपार धन धान्य प्राप्त किया। फिर देवताओं तथा महर्षियों को भी पृथ्वी के योग्य बछड़ा बनाकर विभिन्न वनस्पति, अमृत, स्वर्ण आदि इच्छित वस्तुएं प्राप्त की। उन्होंने पृथ्वी को अपनी कन्या के रूप में स्वीकार किया। पृथ्वी को समतल बनाकर prithu ने स्वयं पिता की भांति प्रजाजनों के कल्याण एवं पालन पोषण का कर्तव्य पूरा किया। राजा prithu ने सौ अश्वमेघ यज्ञ किए। स्वयं भगवान विष्णु उन यज्ञों में आए, साथ ही सब देवता भी आए। prithu के इस उत्कर्ष को देखकर इंद्र को ईर्ष्या हुई। उनको संदेह हुआ कि कहीं राजा prithu इंद्रपुरी ना प्राप्त कर ले। उन्होंने सौवें यज्ञ का घोड़ा चुरा लिया। जब इंद्र घोड़ा लेकर आकाश मार्ग से भाग रहे थे तो अत्रि ऋषि ने उसे देख लिया। उन्होंने राजा को बताया और इंद्र को पकड़ने के लिए कहा।
राजा ने अपने पुत्र को आदेश दिया। prithu कुमार ने भागते हुए इंद्र का पीछा किया। इंद्र ने भेष बदल रखा था। prithu के पुत्र ने जब देखा कि भागने वाला जटाजूट एवं भस्म लगाए हुए हैं तो उसे धार्मिक व्यक्ति समझकर बाण चलाना उपयुक्त न समझा। वह लौट आया। तब अत्रि मुनि ने उन्हें पुनः पकड़ने के लिए भेजा। फिर से पीछा करते prithu कुमार को देखकर इंद्र घोड़े को वहीं छोड़कर अंतर्ध्यान हो गए। prithu कुमार अश्व को लेकर यज्ञशाला में आए। सभी ने उनके पराक्रम की स्तुति की। अश्व को पशुशाला में बांध दिया गया। इंद्र ने छुपकर पुनः अश्व को चुरा लिया। अत्रि ऋषि ने यह देखा तो prithu कुमार को बताया। prithu कुमार ने इंद्र को बाण का लक्ष्य बनाया तो इंद्र ने अश्व को छोड़ दिया और भाग गए। इंद्र के इस षड्यंत्र का पता prithu को चला तो उन्हें बहुत क्रोध आया। ऋषियों ने राजा को शांत किया और कहा, आप व्रती हैं, यज्ञ पशु के अतिरिक्त आप किसी का भी वध नहीं कर सकते, लेकिन हम मंत्र द्वारा इंद्र को ही हवन कुंड में भस्म किए देते हैं। ये कहकर ऋत्विजों ने मंत्र से इंद्र का आह्वान किया। वे आहुति डालना ही चाहते थे कि वहां ब्रह्मा जी प्रकट हुए। उन्होंने सबको रोक दिया। उन्होंने prithu से कहा, तुम और इंद्र दोनों ही परमात्मा के अंश हो। तुम तो मोक्ष के अभिलाषी हो। इन यज्ञों की क्या आवश्यकता है? तुम्हारा ये सौवां यज्ञ संपूर्ण नहीं हुआ है। चिंता मत करो, यज्ञ को रोक दो। इंद्र के पाखंड से जो अधर्म उत्पन्न हो रहा है उसका नाश करो। भगवान विष्णु स्वयं इंद्र को साथ लेकर prithu की यज्ञशाला में प्रकट हुए। उन्होंने prithu से कहा, मैं तुम पर प्रसन्न हूं। यज्ञ में विघ्न डालने वाले इंद्र को तुम क्षमा कर दो। राजा का धर्म प्रजा की रक्षा करना है। तुम तत्वज्ञानी हो, भगवत प्रेमी शत्रु को भी संभाव से देखते हैं। तुम मेरे परम भक्त हो, तुम्हारी जो इच्छा हो वह मांग लो। राजा prithu भगवान विष्णु के वचनों से प्रसन्न थे। इंद्र लज्जित होकर राजा prithu के चरणों में गिर पड़े। prithu ने उन्हें उठाकर गले से लगा लिया। राजा prithu ने भगवान विष्णु से कहा, भगवान, सांसारिक भोगों का वरदान मुझे नहीं चाहिए। यदि आप देना ही चाहते हैं तो मुझे सहस्त्र कान दीजिए, जिससे आपका कीर्तन एवं गुणगान हजारों कानों से श्रवण करता रहूं। इसके अतिरिक्त मुझे कुछ नहीं चाहिए। भगवान विष्णु ने कहा, राजन, तुम्हारी अविचल भक्ति से मैं अभिभूत हूं। तुम धर्म से प्रजा का पालन करो। ये कहकर भगवान विष्णु अंतर्ध्यान हो गए। राजा prithu की अवस्था जब ढलने लगी तो उन्होंने अपने पुत्र को राज्य का भार सौंपकर पत्नी अर्ची के साथ वानप्रस्थ आश्रम में प्रवेश किया। वे भगवान विष्णु जी की कठोर तपस्या करने लगे। अंत में तप के प्रभाव से भगवान में चित्त स्थिर करके उन्होंने देह त्याग कर दिया। उनकी पतिव्रता पत्नी महारानी अर्ची पति के साथ ही अग्नि में भस्म हो गई। दोनों परम धाम को प्राप्त हुए।